Hello everyone, welcome to my new vlog. सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जी मेरे यूट्यूब फैमिली वालों। सच में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है जी मुझे, और आप लोगों के सपोर्ट से हिम्मत मिलती है। और एक है मेरी अंजू दीदी, उसका तो मैं दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जी। मैं एक बहुत बड़ी गलती कर रही थी, उन्होंने मुझे वो गलती बताई है, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दीदी आपका। तो मैं शादी के चक्कर में उस गलती की तरफ ध्यान ही नहीं दे रही थी और उस दीदी ने मुझे बताया। सच में अपने वही होते हैं जी जो गलतियां बताएं ताकि हम उनमें सुधार कर सकें। और अंजू दीदी, सच में आपने तो अपनेपन का ही काम किया है, आप तो बहुत ही अच्छे हो। और वैसे तो मेरे यूट्यूब फैमिली वालों ने सबने ही साथ दिया है, तो सबको दिल से धन्यवाद। ऐसे ही साथ देते रहना, आपके साथ के बिना तो कुछ नहीं हो सकता जी। कहते हैं ना, अपने साथ हो तो इंसान कुछ भी कर सकता है जी, और इसलिए आप लोगों का साथ चाहिए जी। और अभी आपको नौ तारीख का वीडियो दिखाया था शादी की रस्में, और अभी आज मैं आपको दिखाऊंगी ग्यारह और बारह का एक साथ ही दोनों वीडियो, क्योंकि जिस लड़की की शादी थी आज उसके भाई की बारात है और आज बारात जाएगी जी, पास में ही जाएगी। तो बेटा जी गया है स्कूल, ज़्यादा दूर नहीं जाएगी जी। तो हम अभी शाम के टाइम में जाएंगे। तो मैं अभी सुबह सुबह का काम हो गया है, खाना पीना भी हो गया है, बेटा जी गया स्कूल और मैंने बाल धोए थे इसलिए इनको खुले ही छोड़ रखे ताकि अच्छे से सूख जाए जी। क्योंकि हम जो घाघरा और ओढ़ना पहनते हैं ना जी, उनमें <laughs> बड़ा ध्यान रखना पड़ता, बहुत महंगे आते हैं जी और वो खराब भी जल्दी हो जाते हैं। इसलिए मैंने सोचा थोड़ी देर ऐसे फ्री बैठी हूँ तो इनको सुखा ही लेती हूँ, फिर इनको इनकी कंघी करूंगी जी। अभी थोड़ी देर में सूख जाएंगे, वैसे ज़्यादा बड़े भी नहीं है और ज़्यादा भी नहीं है जी बाल। पता नहीं क्या खाना पीना कैसे चल रहा है, सब कुछ बाल झड़ते ही जा रहे हैं एकदम से, बिल्कुल है भी बहुत ही कम। और आप लोगों को आज दिखाऊंगी मैं, बेटा जी आ जाता है चार बजे, उसके बाद में जाएंगे जी। तो आज दूल्हे की बारात है, तो थोड़ा सा हमारी रस्में वो दिखाएंगे आपको, और थोड़ी सी कल की दुल्हन आएगी वो दिखा देंगे जी, साथ साथ में दिखा देंगे दोनों। इसलिए वीडियो अंत तक देखना जी, आज बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीडियो है जी, बहुत ही, कि हमारे राजस्थान में सब कुछ कैसे होता है जी, कैसा पहनावा, रीति रिवाज, सब कुछ, कैसी शादियां होती है राजस्थान से, वो भी देखना। और जो राजस्थान से बाहर है ना वो भी देखना जी, हमारे राजस्थान की शादियां कैसी होती है और राजस्थान की शादियाँ आप लोगों को अच्छी लगी नहीं लगी वो भी कमेंट्स करके बताना ज़रूर जी। और ऐसे ही अपना साथ बनाए रखना और हमें आगे बढ़ने के लिए हिम्मत मिलती है जी आप लोगों के साथ से ही। और एक दीदी पूछ ही रही थी आप कहाँ से हो, तो मैं थोड़े दिन के बाद में अपना फर्स्ट ब्लॉग फिर से डालूंगी। वैसे हमें ज़्यादा दिन नहीं हुई है जी, पिछले छः जनवरी से ही हमने वीडियो बनाने स्टार्ट किए हैं, तो वो ब्लॉग भी डालूंगी। अभी थोड़ा सा शादी का आना जाना है ना वो वो हो जाता है, उसके बाद में डालूंगी जी। तो ये देखो जी अभी हम हो रहे हैं रेडी, रेडी होकर के आपको दिखाते हैं। ये देखो जी,
ये देखो जी अभी हम रेडी हो गए हैं शादी में जाने के लिए और अभी पहुंच गए हैं शादी वाले घर में जहां जाना था। और ये मैं हूँ, ये आर्यन के पापा हैं, हम दूल्हे को दे रहे हैं आशीर्वाद और हमने आशीर्वाद दे के नेक भी दे दिया है जी। हमारे नेक देने की रस्म होती है आशीर्वाद देने के बाद में। और अभी मैं आर्यन को और मम्मी को बुला रही हूँ। ये आ गया है बेटा जी और मम्मी भी आ गए हैं। हम सभी गए थे, पापा जी नहीं गए थे। और अभी दूल्हा हमारा रेडी हो गया है और दूल्हा जाएगा अभी घोड़ी पे सवार होके दुल्हन को लेने। रात का टाइम हो गया है जी। ये देखो जी दूल्हा बैठ गया है घोड़ी पे और रात में अंधेरा सा हो गया था, लेट ही हो गई थी, बज गए हैं लगभग सात। और ये है बारह तारीख का वीडियो। दूल्हा गया दुल्हन को लेने और वापस भी आ गया है। <laughs> और अभी ये बारह तारीख को हम जा रहे हैं दुल्हन देखने जी। ये देखो जी, और हम ये ले रखे हैं मैंने जो कपड़े दुल्हन को दे के आऊँगी ना वो कपड़े ले रखे हैं साथ में। ज़्यादा दूर नहीं था शादी वाला घर, तो हम जा रहे हैं लेफ़्ट राइट करते हुए। ये हमारी प्यारी सी दुल्हन देखो कितनी खूबसूरत है जी। और ये देखो जी गहने, हमारे राजस्थान में पता नहीं चौधरियों के तो कुछ ज़्यादा ही होड़ मची हुई है जी कि उसने तीस तोला डाले हैं ना सोने, तो मैं तो चालीस या पचास डालूं तभी बात बने जी। पता नहीं क्या होड़ मची हुई है गहनों की तो बहुत ज़्यादा ही। और ये रात को पापा जी आ गए थे घर पे, तो आर्यन बोल रहा था दादाजी मेरे को बाइक चलाना सिखाओ। तो ये देखो पापा जी सिखा रहे हैं आर्यन को बाइक चलाना थोड़ा थोड़ा। <laughs> पोते के लिए देखो कितनी मेहनत कर रहे हैं जी, पोते को खुश रखने के लिए। कहते हैं ना जी मूल से ब्याज प्यारा लगता है, ये बात सही है बिल्कुल। और मैं यही करूँगी जी मेरे वीडियो का एंड। बाय बाय, राम राम जी सभी को। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट्स करना। Bye bye.